ओवरलैप नेक ऐसी कटिंग बताऊंगा आपको इसकी कि आपकी जब कटिंग कर लेंगे, ऐसे आपको गुर बताऊंगा इसमें कि इस तरह कपड़ा इकट्ठा नहीं होगा इस जगह पर। काफ़ी मेरी बहनों के कमेंट्स आए हैं कि यहाँ पे हमारा कपड़ा इकट्ठा हो जाता है, लेकिन जब मैं आपको जो बताऊँगा वो इस तरह बनेगा, साइडों पे कोई भी कपड़ा इकट्ठा नहीं होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं व्यूअर्स? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए लाया हूँ ओवरलैप चाइना गला, कमांडो गला भी कहते हैं इसे। उसके लिए हमें ये चाहिए पेपर पेस्टिंग, ज़ीरो साइज़ की ये पेपर पेस्टिंग है। आपने ये ज़ीरो साइज़ की इस्तेमाल करनी है। 44 इंच इसकी लंबाई है और 1.5 इंच इसकी चौड़ाई है। ये आप 10-35 आपने इस्तेमाल नहीं करनी, ये ज़ीरो साइज़ की या 10-25 आपने ले लेनी है। उसके बाद ये कपड़ा मैंने लिया है, ये मैंने आड़ा लिया है, ये कन्नी वाली साइड नहीं ली, मैंने दूसरी साइड ली है। आपने ये आड़ा कपड़ा लेना है, फ्रंट साइड भी और बैक साइड भी। अगर आपके पास आड़ा कपड़ा नहीं है, बॉर्डर है कोई, वो बॉर्डर तो सीधा ही होता है, तो आप फ्रंट पे बॉर्डर ले लें और बैक पे आड़ा कपड़ा ले लें। उसके साथ ये मैं लैस भी लगाऊंगा और इसके साथ मैं design भी बनाऊंगा। ये लैस के साथ का धागा है, सिल्की धागा, इससे मैं डिज़ाइनिंग करूँगा, उसका तरीका भी मैं आपको बताऊँगा। तो ये हम कपड़े पे जो है ये पेपर पेस्टिंग, ये हमने 44 इंच पेपर पेस्टिंग ली है, इसको हम पेस्ट कर लेते हैं। उसके बाद ये सिलाइयाँ लगा लेते हैं, तिरछी सिलाइयाँ आप लगाते जाएंगे। एक पाँव का मार्जिन रखते हुए आपने इस तरह सिलाइयाँ लगा लेनी है पूरी पट्टी पे। 44 इंच की जो पट्टी है, इसी तरह आपने सारी पट्टी पर सिलाइयाँ लगा लेनी है, एक पाँव का मार्जिन छोड़ते हुए। उसके बाद आपने दूसरी साइड से लगा लेनी है। एक साइड की मैंने लगा दी है और ये दूसरी साइड का इस तरह एक पाँव का मार्जिन छोड़ते हुए आपने ये सिलाइयाँ लगाते रहना है। ये हमारा ऐसा design तैयार हो जाएगा। ये मैंने design ये तैयार कर दिया है। अब हम इसके पीछे पट्टी लगाएंगे, वो भी हम आड़ी लगाएंगे। ये मैंने दबाव छोड़ा हुआ है, वहाँ पर आके हम पट्टी लगा देंगे। ये मैंने मार्जिन छोड़ा हुआ है, यहाँ पे आप ये सिलाई लगा दें। नरम हाथ के साथ हम सिलाई करते जाएंगे। व्यूअर्स, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लग रही है प्लीज़ इसको लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। अब इसको हम सीधा कर लेते हैं, सीधा करके इस्त्री कर लें और ये जो फालतू कपड़ा है इसको हम काट देंगे। उसके बाद हम इसको निशान लगाते हैं। ये 1.25 इंच की हमने पट्टी लगानी है, 1.25 इंच का हम निशान लगा लेंगे। ये 1.25 इंच पे हम पूरी पट्टी पे 44 इंच जो पट्टी है उसमें निशान लगा लेंगे और इस निशान को सीधा कर लेंगे। अब इस निशान के ऊपर हम लैस को अटैच कर देंगे। ये निशान हमने लगा लिए हैं, ये लैस लगाने में हमारे लिए आसानी हो जाएगी और गला लगाने में भी हमारे लिए आसानी हो जाएगी। मैं आपके लिए आसानियाँ पैदा करता हूँ कि हर काम में आसानी पैदा हो, यानी कि जो बिगनर्स हैं वो भी इसको अटैच कर सकें, गले को लगा सकें। अब हम आते हैं अपने मेन पॉइंट की तरफ। कटिंग का आपको ऐसा तरीका बताऊंगा जो आपको किसी ने भी नहीं बताया होगा, बहुत ही आसान, ईजी। सबसे पहले हम गले की ब्रॉडनेस ले लेंगे। ब्रॉडनेस हम ले लिए 3.5 इंच और इसकी लंबाई ले लेंगे 8.5 इंच।
और इस निशान को हम सीधा कर लेंगे। 3.5 ब्रॉडनेस, लंबाई इसकी 8.5 इंच। ये सिर्फ फ्रंट हमने लिया हुआ है, बैक नहीं है, सिर्फ फ्रंट। ये हम ले लेंगे 16.5 इंच, ऊपर से आधा इंच हम मार्जिन छोड़ देंगे और ये 16.5 इंच में हमने निशान लगा लिया है। ये हमने 1.25 इंच पट्टी लगानी है और उसके हिसाब से हमने इसकी मेजरमेंट करनी है। ये हमने 3 पॉइंट पे हम निशान लगा लेना है। व्यूअर्स आपको बता दूं 1 इंच में 8 पॉइंट होते हैं और 1/2 इंच में 4 पॉइंट होते हैं, लेकिन ये हम 3 पॉइंट ले रहे हैं। 3 पॉइंट ले लेंगे तो ये सिंगल करेंगे, सिंगल के बाद ये 6 पॉइंट हो जाएंगे। ये हम ले लेंगे जी 3 पॉइंट, यहाँ पर निशान लगा देंगे और इसकी हम शेप दे देंगे। ये जो शेप हम दे रहे हैं ना, यही मसला है। यहाँ से हम काफ़ी मेरी बहनें जो होती हैं वो यहीं से काट देती हैं। यहाँ पर ये जो साथ कपड़ा है ना, शेप नहीं देती हैं उसको, इस वजह से वहाँ पे कपड़ा इकट्ठा हो जाता है। ये आपने शेप देनी है। जब ये आप शेप दे देंगी तो यहाँ पे कपड़ा नहीं इकट्ठा होगा, ये कपड़ा कट हो जाएगा। जब पट्टी लगेगी तो वो अपनी जगह सही बैठ जाएगी। अब इसको हम कट कर देते हैं। ये आपने जिस तरह शेप में दे रहा हूँ, आपने इस तरह शेप दे देनी है। ये 3 पॉइंट मैंने कपड़ा ले लिया है, इसको थोड़ा तिरछा काट लेंगे ताकि हमें फोल्डिंग में मसला ना आए। ये थोड़ी नोक बना देंगे। ये देख लें, ये शेप आपने देनी है। जब ये शेप आपकी होगी तो आपका गला बिल्कुल बेहतरीन बैठेगा। अब हम इसको सीधा कर लेते हैं। सीधा करने के बाद हमें इस पर निशान लगा लेंगे। ये निशान मैं आप लोगों की आसानी के लिए लगा रहा हूँ ताकि आप आसानी से बना सकें। ये हमारा 6 पॉइंट, 3 पॉइंट में लिया था, 6 पॉइंट है, तो ये हमने 1.25 इंच की लगानी है, तो ये हम 1.25 इंच पर निशान लगा लेंगे। ये इधर एक, ये इधर 1.25 इंच पर निशान, ये दोनों निशान लग गए। यहाँ पे हमारा कपड़े का मार्जिन हमने छोड़ दिया है, यहाँ पे रख के हमने पट्टी लगानी है। ये सिलाई के साथ जहाँ पे ये नोक है, जहाँ पे सिलाई आनी है, यहाँ पे निशान लगा लिया। ये दोनों साइडों का हमने निशान लगा दिए। अब हम इसको जोड़ लेते हैं, बैक को इसके साथ अटैच कर लेते हैं। उसी निशानों के ऊपर हमने सिलाई लेकर आनी जो मैंने लगाई है, और यहाँ पे फिर कपड़ा इकट्ठा नहीं होगा जिस तरह ये मैंने कटिंग की है। ये हमने लैस लगाई है, नीचे सिलाई नज़र आ रही है, उसके ऊपर आप ये इस तरह निशान लगा लें। निशान को निशान के साथ आप मिला लेंगे तो ये आपकी सिलाई बेहतरीन लग जाएगी। ऊपर भी निशान, नीचे भी निशान। ये आप लोगों की आसानी के लिए निशान लगाता हूँ मैं। इस तरह ये आप नरम हाथ के साथ, यानी कि खींचना नहीं है पट्टी को, दोनों कपड़ों को बराबर रखते हुए आपने ये निशान लगाते जाना है। मैं उम्मीद करता हूँ व्यूवर्स को ये मेरी वीडियो पसंद आ रही होगी। इसको लाइक कर दें। अगर आपको पसंद नहीं आई तो आपको डिसलाइक कर सकते हैं, आपको ये इख्तियार हासिल है। अगर आपको इस गले में कहीं भी कोई मसला आ रहा है, मेरी बहनों को या भाई को समझ नहीं आ रही गले की कहीं से भी, तो आप कमेंट सेक्शन में जाके मुझे रिप्लाई करें। आप मुझे रिप्लाई देंगे तो मैं आपकी भरपूर रहनुमाई करूँगा, आपका जवाब भी दूंगा और आपको तरीक़ाकार भी बताऊंगा। जो आप सवाल पूछेंगे उसका जवाब भी दूंगा इंशाअल्लाह।
ये हमने 44 इंच पट्टी ली थी, ये हमारी पट्टी पूरी पूरी तैयार हो गई है। जहाँ हमने निशान लगाए थे उसी निशान के ऊपर हमने सिलाई लेकर आनी है। हम इसके ऊपर भी निशान लगा लेते हैं ताकि हमें कोई मसला ना हो निशान वहाँ तक सिलाई पहुँचाने में। ये ऊपर भी निशान, नीचे भी निशान। अब हमें यहीं पे आगे इसको डबल स्टिच कर देना है। ये हमने बिल्कुल आसानी के साथ हमने ये स्टिच कर लिया है। अब इसको हम कट लगा लेंगे। जहाँ पे हम सिलाई लगाई है, सिलाई से बिल्कुल थोड़ा सा साथ ये दोनों साइडों से हम कट लगा लेंगे ताकि यहाँ से फोल्डिंग हो सके, गला फोल्ड हो सके। अब हमने तीरे को तीरे के साथ मिला लेना है। ये तीरा और राइट वाला और लेफ़्ट वाले जो दोनों तीरों की जो तीरे की जो सिलाइयाँ हैं उनको आपस में मिला लें। दोनों सिलाई को मिलाते हुए इस तरह पट्टी को बराबर करते हुए, इस चीज़ का आपने ख़ास ख्याल रखना है, दोनों बराबर हों। जहाँ पे हमने सिलाई लगाई है वहाँ पे आप निशान लगा लें सीधा बिल्कुल, और दूसरी साइड पे जहाँ पे हमने सिलाई लगाई हुई है वहीं पे तक सीधा निशान लगा लें। ये हमें अब अंदाज़ा हो गया, हमें पता लग गया कि यहाँ तक हमने हमारी ये पट्टी है। अब हम अपने गले को, वी नेक को हम इस तरह बिठाते हैं। राइट साइड को आपने ऊपर रखना है, लेफ़्ट साइड को आपने नीचे रखना है। इस तरह आप ये प्लाकट जो है, प्लाकट के मैं आपको इसके ऊपर सिलाई लगा के दिखाऊंगा। नीचे से सिलाई लगाना इसको थोड़ा मुश्किल होता है, वो बिगनर्स के लिए मैं आसानी पैदा कर रहा हूँ कि ऊपर सिलाई भी लग जाती है इसको। मैं बिगनर्स के लिए आसानी पैदा कर रहा हूँ कि ऊपर आप सिलाई लगा लेंगे तो ये आसानी से लग जाएगी। इसको आप इस तरह कर लें। ये प्लाकट मैंने बना दिया है। उसके बाद आप इस गले को नाप लें कि आपके गले में कोई फ़र्क तो नहीं है। दोनों साइडें तीरे से लेके नीचे तक ये 16 इंच और दूसरे तीरे से लेके नीचे तक 16 इंच, ये हमारा गला परफेक्ट है। और यहाँ पे कमर पिन लगा दें ताकि हम सिलाई लगाते हुए हमें आसानी पैदा हो, आसानी हो जाए, ये गला सरके नहीं। उसके बाद इसकी हम डीपनेस को हम 8 इंच पर रखेंगे। अगर 8 इंच पे हम निशान लगा देंगे, जो ऊपर 7.5 इंच हमने रखा है, तो ये गला क्रॉस हो जाएगा। कोई भी साइज़ का अगर सारा है तो वो क्रॉस हो जाएगा 8 इंच में। और 8 इंच में आप इधर कमर पिन लगा दें, जहाँ पे ये गला बैठ रहा है ना, आपने वहीं पे बैठने देना। अब इधर इस पर सिलाई लगा देते हैं। ये हम कमर पिन निकाल के इसके ऊपर सिलाई लगा देते हैं। बहुत ही ईजी, आसानी से ये सिलाई लग जाती है। उसके बाद हमने ये लैस लगाई है। लैस को उठाकर नीचे हमने ये जो पट्टी है, वो राइट साइड की जो पट्टी है उसको नीचे देना। लैस के नीचे देते हुए आपने इस तरह सिलाई लगा देनी है। जहाँ पे गला ये बैठ रहा है आपने वहीं पे इसको सिलाई लगाते जाना है, क्योंकि आपने कमर पिन लगाई हुई है। ये बहुत प्यारा गला बनेगा, बिल्कुल बेहतरीन बैठता है। फिनिशिंग के साथ ये बना है। आप भी अगर इसी तरह बनाएंगे जिस तरह ये मैंने आपको तरीका बताया तो बड़ी फिनिशिंग के साथ गला बनेगा, कोई मसला भी नहीं होगा। बहुत ही आसान तरीका। ये हम गले के पीछे हम कपड़ा लगा देंगे।
बाकी गला जो है साइडों से वो ओवरलैप हो जाएगा। जो पीछे हम इधर कपड़ा लगा देते हैं ताकि धागे वगैरह जो निकलते ना रहें, गले में फिनिशिंग आ जाती है। इस तरह फालतू कपड़ा काट दें, तीरे से लेके तीरे तक आप ये लगा दें, बहुत है ये। इस तरह आप ये कट कर दें, इसको फोल्ड कर दें जहाँ से आप शुरू किया है। फोल्ड करने के बाद आप इस पर सिलाई लगा दें। उसके बाद जो फालतू कपड़ा है आप उसको कट कर देंगे। आप चाहें तो आप इसको तरपाई भी कर सकते हैं, लेकिन तरपाई की ज़रूरत भी नहीं है, ये नीचे बैठा रहेगा। ये इस तरह ये बैठ गया नीचे। ये बड़े फिनिशिंग के साथ, बैक साइड भी बड़ी फिनिशिंग के साथ बनी है। मैं उम्मीद करता हूँ व्यूवर्स आपको ये मेरी वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी। लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। बेल आइकॉन को आपने दबा देना है ताकि हर किस्म की वीडियो आप तक पहुँच सकें। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।